क्राइम ब्रांच ने बड़ी कार्रवाई करते हुए 111 दोपहिया वाहनों की चोरी करने वाले आरोपी ललित भोंगे को कोंढाली से गिरफ्तार किया है। जानकारी मिली है कि आरोपी ललित ने करीब 77 लाख की यह गाड़ियां nagpur और अमरावती से चुराई है। nagpur क्राइम ब्रांच ने बड़ी कार्रवाई करते हुए करीब 77 लाख की दोपहिया वाहन चुराने वाले आरोपी ललित भोंगे को गिरफ्तार किया है। जानकारी मिली है कि आरोपी ललित अमरावती का निवासी है, जो रूम करके कोंढाली में रहता है और वहीं से अपना यह गोरख धंधा चलाता है। पुलिस ने बताया कि 250 सीसीटीवी खंगालने के बाद यह कामयाबी हाथ लगी।
एक आरोपी है जो काफ़ी दिनों से, लगभग 2 साल से वाहन चोरी कर रहा था और ये हमारे क्राइम ब्रांच को पता चला और इसके बाद में उसके घर से लगभग 20 वाहन मिले हमको, मोटरसाइकिल्स मिली हैं। तो वो उसके बाद में जब हमने इसमें फर्दर इन्वेस्टिगेशन किया तो उसके बाद में पता चला कि लगभग 111 इसने अभी तक वाहन चोरी किए थे और उसमें से हमने सभी लगभग बरामद किए और 85 FIRs अभी तक दर्ज हुई हैं इसमें। और इसने इसके अलावा भी कोई वाहन ऐसे हैं जो इसने बेचे हैं, उसके ऊपर भी हम लोग कार्रवाई कर रहे हैं। और क्योंकि ये काफ़ी टाइम से कर रहा था, हमें ऐसा लगता है कि इसने 111 से ज़्यादा वाहन इसने और भी शायद चोरी किए होंगे और बेचे होंगे। ये जो वाहन थे ये ग्रामीण भागों में इस तरह के वाहनों को बेच रहा था और वहाँ से जो हमारी टीम ने रिकवर किए हैं और ये कार्रवाई जो आगे भी इसी तरह से चलती रहेगी, क्योंकि काफ़ी वाहन यहाँ पे चोरी होते हैं या आसपास के जो सिटीज़ हैं जैसे और अमरावती है, वहाँ पे भी इस तरह के हमने जब कम्युनिकेट उनसे किया, उनके यहाँ भी इस तरह की चोरियाँ होती हैं। तो आसपास में जहाँ भी होती हैं तो इस कोऑर्डिनेशन में, क्योंकि कई बार जो है आरोपी यहाँ से लेके या तो ग्रामीण भाग में या वहाँ सिटी में बेचता है उसको, तो ये सब चीज़ें हम कोऑर्डिनेट करके बाकी जिलों से, बाकी शहरों से बात करके इस पर कार्रवाई करेंगे। इसमें है 9 जिले जो हैं, इसमें हमको 9 जिलों की गाड़ियाँ मिली हैं। जो अभी तक डिटेक्ट हुई हैं गाड़ियाँ वो सब महाराष्ट्र की हैं। लगभग 77 लाख से ज़्यादा इसकी जो है कीमत अभी तक आकी गई है। तो ये लगभग 24 साल का है ये आरोपी और लगभग 12वीं क्लास तक ये पढ़ा है, ये इसका एजुकेशनल बैकग्राउंड है। तो इसमें जो है या तो लॉक तोड़ के या फिर वो, क्योंकि वो अभी पूरी तरह से पता नहीं रहा, तो ये डुप्लीकेट चाबी से भी उसको कई बार खोलता था इसको।
मिली जानकारी के मुताबिक आरोपी वाहन बेचने का काम करता था। वह चुराई हुई गाड़ियों के जाली दस्तावेज भी बनाता था, वाहनों को बेचता था। पुलिस ने बताया कि आरोपी को गिरफ्तार करने के बाद करीब 9 जिलों से 85 वाहन चोरी के मामलों का भी खुलासा किया गया है। पुलिस को शक है कि इस मामले में एक बड़ा गिरोह काम कर रहा है, जिसकी तहकीकात भी पुलिस कर रही है। कैमरा।
शांतिनगर पुलिस थाना अंतर्गत आने वाले मुदलियार चौक से एक जबरन चोरी का मामला सामने आया है, जहां दो कुख्यातों ने राह चलते व्यक्ति से मारपीट करते हुए उसे लूटा है, जिसके चलते आरोपियों पर जबरन चोरी का मामला उजागर हुआ है। गौरतलब है कि दिनांक 6 फरवरी को 2:30 के दरमियान शांतिनगर स्वीपर कॉलोनी निवासी 30 वर्षीय मनीष मोतीराम मोटखरे मुदलियार चौक में बैठा हुआ था। उसी बीच 34 वर्षीय शेख शारिक शेख नासिर एवं 42 वर्षीय प्रदीप थापा मौके पर आए और फिरियादी से पैसों की मांग की, परंतु जब फिरियादी ने पैसे देने से मना किया तब दोनों ने फिरियादी से मारपीट की और जबरन बैंक के पिछले जेब से 1000 रुपए छीन कर भाग गए, जिसके चलते फिरियादी ने शांतिनगर पुलिस अंतर्गत प्राथमिकी दर्ज कराई, जिसके संज्ञान पर आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है। जहां जांच के दौरान दोनों आरोपियों के विविध पुलिस थाना अंतर्गत क्रिमिनल रिकॉर्ड उजागर हुए हैं, जिसके विषय में जानकारी दी सहायक पुलिस निरीक्षक दीपक साखरकर ने।
आम्ही PSI Sakharkar तपास पथकात कार्यरत आहोत व सदरचा गुन्हा आमच्याकडे तपासावर आहे आणि आम्ही त्याचा तपासी अधिकारी म्हणून काम पाहत आहोत. दिनांक 6/2024 रोजी 13:30 वाजता फिर्यादी हे मुदलियार चौकात असताना आरोपी शेख वल शेख नाशिर तसेच दुसरा आरोपी प्रदीप ध्रुवसिंग थापा हे तेथे फिर्यादीजवळ गेले. आरोपी क्रमांक 1 यांनी फिर्यादीच्या खिशातून जबरदस्तीने पैसे काढले, तसेच आरोपी क्रमांक 2 यांनी फिर्यादीच्या कानावर जोरात थापड मारली. त्या अनुषंगाने गुन्हा दाखल करण्यात आलेला आहे. परंतु आरोपी फिर्यादी हे पोलीस ठाण्याला सायंकाळी उशिरा रिपोर्ट द्यायला आले. त्या तत्पूर्वी आरोपी क्रमांक 2 प्रदीप ध्रुवसिंग थापा याने माहे याच्यावर पोलीस ठाणे येथे जानेवारी 2024 मध्ये गुन्हा हत्यार कायद्याअंतर्गत 425चा गुन्हा दाखल करण्यात आला होता. तो सध्या जामिनावर असल्याने त्याच्यावर प्रतिबंधक कारवाई करण्यात आली आहे व तो माननीय सहाय्यक पोलीस आयुक्त साहेब लकडगंज विभाग nagpur यांच्या आदेशाने मध्यवर्ती कारागृहात दाखल आहे.